दोस्तों, आप सभी जादूगर भाई के लिए ताश का एक अद्भुत ट्रिक लेकर के आया हूं, जिसे सीखकर आप ताश के बावन पत्ती को बिना देखे हुए पहचान सकते हैं। इसके लिए आपको कोई प्रैक्टिस की भी जरूरत नहीं है, बस एक छोटा सा ट्रिक है जिसे सीखकर आप किसी के भी आंखों में धूल झोंक सकते हैं और सामने वाले को बिल्कुल पता नहीं चलेगा। और हाँ, video शुरू करने से पहले आप लोगों से निवेदन है कि इस ट्रिक को सीखकर आप कृपया इसे जुआ में इस्तेमाल मत कीजिएगा। और वैसे भी अभी दिवाली आने वाली है, तो ऐसे समय में आप किसी के साथ तीन पत्ती खेलकर आप उसे कंगाल मत बना दीजिएगा। इस ट्रिक को सीखकर आप केवल मैजिक के लिए ही इस्तेमाल कीजिएगा। तो चलिए आज का video शुरू करते हैं। पहले मैं card बिना देखे ही आप लोगों को पहचान कर दिखाऊंगा, फिर बाद में इसका ट्रिक सिखाऊंगा, तो video के अंत तक जरूर बने हुए रहिएगा। तो चलिए आपके नजर के सामने बिल्कुल मैं इस card को अच्छी तरह से मिक्स कर दे रहा हूं और मिक्स करने के बाद ही इसमें से कोई card हम पिक करेंगे, जैसे कि मैजिशियन पिक किया करते हैं किसी भी ऑडियंस को बीच में जाकर, और फिर वहां पे उस card को बताते हैं कि कौन सा card ऑडियंस ने टच किया है। तो हमारे सामने में है कैमरामैन, मैं कैमरामैन को बोलूंगा यहाँ पे मैं अच्छी तरह से मिक्स कर दे रहा हूँ ताकि आपको ऐसा लग रहा होगा कि हमने पहले से सेटिंग करके रखा है, तो ऐसी कोई बात नहीं है। यहाँ पे कहीं भी उंगली आप डालिए। ओके, ये कौन सा card है आपको पता है? ये सत्ता है ईंट का। तो इस तरह से कोई भी card हम यहाँ से बता सकते हैं, कोई भी card यहाँ हम मिक्स कर दे रहे हैं, बढ़िया से मिक्स कर देते हैं, यहाँ से कट मारे, यहाँ से मारे, और card को आप गौर से देखिए, हमने कोई इसमें सेटिंग नहीं कर रखा है। चलिए एक बार और आपको करके दिखाते हैं। यहाँ पे कहीं भी उंगली रखिए गौरव। ओके, ये कौन सा card है आपको पता है? ये छक्का है ईंट का। तो इस तरह से मैजिशियन बहुत ही आसानी से बता देते हैं कि कौन सा card ऑडियंस ने पिक किया है। अब चलिए यहाँ पर अगर कोई तीन पत्ती इस card से खेलेगा, वैसे तो तीन पत्ती आप इससे मत खेलिएगा, बस आपको समझने के लिए हम बता रहे हैं कि ये कितना बेहतरीन ट्रिक है और कैसे आप बिना देखे हुए ताश के पत्ती को पहचान सकते हैं। यहाँ पे हम सभी को मिक्स कर दे रहे हैं। ओके, अब एक card यहाँ पे डाले, एक पत्ती अगर खेलेंगे तो यहाँ पे हम जीत जाएंगे, क्योंकि मेरे पास आया है बेगम लाल पान का और यहाँ पर है ये सत्ता चीरी का। तो इस तरह से मेरा पत्ती बड़ा है, अगर एक पत्ती होता तो हम यहाँ पे जीत जाते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम दो पत्ती खेलकर आपको दिखाएंगे, क्योंकि तीन पत्ती नहीं खेलेंगे, नहीं तो आप लोग कहिएगा खुद ही बोल रहे हैं कि तीन पत्ती नहीं खेलना है, लेकिन आप तो तीन पत्ती खेल रहे हैं। तो चलिए इस card को हम यहाँ मिक्स करते रहे। बस हम आपको यह समझाना चाहते हैं कि आपके लिए यह card कितना अच्छा है और कितना ज्यादा बेटर है आपके लिए यह ट्रिक। तो यहाँ पे हम दो पत्ती चले हैं। ओके, तो ये जो पत्ती है मेरे पास है और यह पत्ती मेरे सामने वाला का है। तो इस पैसे को हम लगाते हैं, ये card मेरा है, तो यहाँ पे कौन जीतेगा आपको पता है? बिल्कुल मैं जीत जाऊंगा, क्योंकि यहाँ पे जो है यह गुलाम है। ओके, और यह वाला card दुक्की है, और मेरे सामने वाला के पास क्या है? पंजा है और दुक्की है, यानी कि इससे बड़ा मेरे पास card है, तो मैं यहाँ पे जीत रहा हूं। तो यह बहुत ही खतरनाक ट्रिक है, इसे आप बिल्कुल भी जुआ में मत इस्तेमाल कीजिएगा। तो चलिए अब मैं तीन पत्ती के लिए इस card को आगे चलूंगा और इसे मिक्स कर दिया हूं, और मिक्स करने के बाद यहाँ पे इसे अच्छी तरह से एक दूसरे के ऊपर डाल दे रहा हूं। अब मैं एक दो एक दो एक दो। यहाँ पे आपको क्या लग रहा है कि अगर मैं पाँच सौ रुपये यहाँ लगाता हूँ तो कौन जीतेगा? मेरे सामने वाला जीत जाएगा, क्योंकि इनके पास छक्का है, इनके पास बेगम है, इनके पास बादशाह है, और मेरे पास क्या है वो देख लीजिए, टिक्की, इससे सबसे छोटा पत्ती, दुक्की, और यह card छक्का, यानी छः तीन दो, और यहाँ ये मेरा पाँच सौ रुपया लेकर चला जाएगा। तो तीन पत्ती इसीलिए मैं बोलता हूँ कि मत खेलिएगा। अब मैं फिर से इस card को अच्छी तरह से मिक्स कर दे रहा हूँ और मिक्स करने के बाद एक एक करके नीचे डालूंगा और उसका आपको पहचान करके रंग और नंबर दोनों बताऊंगा। यह तिक्की है ईंट का, यह वाला card काला पान का तिक्की है, यह वाला card सत्ता है काला पान का, यह वाला card गुलाम है काला पान का, यह वाला card गुलाम है लाल पान का, यह वाला card बादशाह है काला पान का, यह वाला card बादशाह है लेकिन ईंट का है, यह वाला card दहला है चीरी का, यह card इक्का है लाल पान का, यह card चीरी का नहला है। तो इस तरह से आप भी पहचान सकते हैं और बहुत ही जल्दी से आप इस ट्रिक से पता कर सकते हैं कि कौन से card किस कलर का है और कौन से नंबर का है। तो चलिए बिना वक्त को गवाए हुए आपको बताते हैं कि कैसे पहचान करते हैं। अगर आपको यह video पसंद आए तो प्लीज़ video को लाइक कर दीजिए और आइए आपको इसका ट्रिक समझाते हैं। दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले आपको card निकाल कर दिखा दे रहे हैं, आप गौर से देखिए यहाँ पे कोई भी card में आपको डिफरेंट अगर नज़र आ रहा है तो बताइए। video को आप रोक करके भी इसमें डिफरेंट पहचानने की कोशिश कर सकते हैं। बिल्कुल इस तरह का इसका बनावट है कि नॉर्मल card के ही जैसा यह है, लेकिन इसमें एक मार्क किया हुआ है और इतना जबरदस्त मार्क है कि बस पलक झपकते आप देख सकते हैं। आपको गिनती करने की कोई जरूरत नहीं है, यहाँ पे आपको ज्यादा दिमाग लगाने की कोई जरूरत नहीं है, बस आपको लिखा हुआ इसमें मिल जाएगा। लेकिन आप गौर से देखिए कहीं भी आपको पता चल रहा है? बिल्कुल नहीं। हमने इसमें लाइव लोगों के बीच जाकर इसमें दिखाया तो भी वो समझ नहीं पाते हैं कि इसमें क्या ट्रिक है और क्या सेटिंग किया गया है। बहुत ही जबरदस्त इसमें ट्रिक है। अगर आपको यह card चाहिए तो यहाँ पे नंबर शो हो रहा है चौरानवे तीस चालीस इक्यानवे इक्यावन, इस पर कॉल करके इस card को आप अपने पास मंगवा सकते हैं। आप जो भी एड्रेस दीजिएगा आपके एड्रेस पे इस card को भेज दिया जाएगा। इसमें दो कलर का आता है, एक रेड आता है और एक ब्लैक आता है। ये दोनों कलर में आता है। इसमें दो जोकर भी रहता है, इसमें भी दो जोकर मिल जाता है। यह card को हम कैसे पहचाने हैं और इसका क्या रहस्य है उसे आप समझिए। आपको बिल्कुल आसानी से इस तरह से बताएंगे कि आपको दोबारा इसे समझने की जरूरत नहीं होगी। यहाँ देखिए, इस दो जोकर को हम बाहर कर देते हैं और बाकी इक्की दुक्की तिक्की चौका पंजा सभी हम निकाल ले रहे हैं। दोस्तों एक बार इसके बैक साइड को आप देख लीजिए, किसी card में आपको डिफरेंट नज़र नहीं आएगा, लेकिन इसी card के बैक साइड में इसका कोड बना हुआ है, उसे अभी हम समझेंगे। यहाँ पे यह इक्का है, अब इसका कोड बिल्कुल इजीली यहाँ पे बना हुआ है, यहाँ एक लिखा हुआ है, यहाँ जो इस तरह का शेप है इसके अंदर ही समझने के लिए दिया हुआ है। तो जब यहाँ एक लिखा हुआ है तो ऐसा समझ जाइए यह इक्का है। और इस बॉक्स में रंग पहचानने का भी जगह दिया हुआ है। यह जो ऊपर से पहला है यह लाल पान है, ये अगर दूसरा नंबर खाली है तो यह हुक्म है, ये यह भी लाल पान है और यह भी पान ही है, लेकिन यह पान का पत्ता काला वाला है। ओके, अब यहाँ तीसरा वाला अगर खाली है तो यह ईंट है, और अगर चौथा वाला खाली है तो यह चीरी है। तो कुछ इस तरह से रंग पहचानते हैं हम। तो यह लाल पान हो गया, इक्का, और दुक्की है तो दुक्की में यहाँ पे दो क्लियरली लिखा हुआ है, कुछ इस तरह से यहाँ से यह आया है और ऐसे, यानी कि इस शेप में कुछ इस तरह से दिया हुआ है और नीचे कुछ ऐसे दे दिया है। तो आपको समझ जाना है कि यहाँ पे दो लिखा हुआ है और यह वाला स्थान खाली है यहाँ पे दूसरा नीचे से, तो यह ईंट है, दूसरा में ईंट है नीचे से। अब यह तिक्की है, तो तिक्की को यहाँ पे देखिए क्लियरली तीन लिखा हुआ है, यहाँ से ऐसे लाया है और फिर यह ऐसे चला गया और यहाँ ये है, तो यह तिक्की है और इसका नीचे से पहला खाली है, तो नीचे से पहला खाली चीरी होता है। तो इस तरह से अब यहाँ जो चौका है इसे देखिए, चौका में यहाँ पे चार लिखा हुआ है, क्लियरली यहाँ पे चार लिखा हुआ है, यहाँ दूसरा नंबर खाली है तो दूसरा नंबर ईंट है। यहाँ पे यह पंजा है, तो पंजा में भी क्लियरली यहाँ पे पाँच लिखा हुआ है और यहाँ पहला नंबर खाली है ऊपर से, तो यह हुआ लाल पान, तो यहाँ पे यह लाल पान है। यहाँ छक्का है तो यहाँ छः भी लिखा हुआ है, यह सत्ता है, इसलिए हमें छः यहाँ पे देखना पड़ेगा कि कौन सा है। तो यह है छक्का, क्योंकि यहाँ पे छः लिखा हुआ है, कुछ ऐसे आकर यहाँ छोड़ दिया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं कि छः के लिए यहाँ से आया है और यहाँ छोड़ दिया है और फिर नीचे से मुड़ गया है, फिर यहाँ से यह मुड़ गया है, तो यह छक्का है। कुछ इस तरह से आता है और ऐसे मुड़ जाता है ताकि आप देख करके पहचान सके। यहाँ पे नीचे से पहला खाली है तो यह चीरी है, छः का चीरी है। अब सत्ता है, अब देखिए यहाँ पे सत्ता और नहला में बड़ी कंफ्यूजन होती है, इसलिए सत्ता और नहला को आप अच्छी तरह से अभी ही समझ लीजिए। देखिए जब हम नौ लिखते हैं यानी नाइन लिखते हैं तो यहाँ पे ये पूरा हम पकड़ लेते हैं, यानी यहाँ अगर इस तरह से कोड बना हुआ है तो इसे नाइन समझिए, और अगर ऐसे कोड बना हुआ है तो इसे सेवन समझिए। यानी सेवन और नाइन में केवल आपको इस तरह से सेवन हुआ और नाइन के लिए यहाँ पे ये अगर बढ़ जाता है तो नाइन हो जाता है, बस यही अंतर है सत्ता और नहला का। तो यहाँ पर जो कोड बना हुआ है कुछ इस तरह से है, यहाँ पे इस तरह का कोड है, तो यह सत्ता नहीं है, यह नहला है।
और यहाँ जो सत्ता है, सत्ता में केवल इस तरह का कोड बना हुआ है, यहाँ से ऐसे आया है तो यह सत्ता है, यह सत्ता है। इसका भी कोड देख लीजिए, यहाँ से आया है, ऐसे आया है। और इसका नीचे से दूसरा नंबर खाली है तो दूसरा ईंट होता है, यह ईंट का सत्ता है। ओके, अब नहला को देख लीजिए, यहाँ पे नाइन कुछ इस तरह से बना हुआ है, यहाँ से ये गया घूमकर और यहाँ से यह नीचे घूमकर आया, और नीचे से पहला खाली है तो यह चीरी है, नौ का चीरी है, यहाँ नीचे से यह पहला खाली है। यहाँ पे जो बूंद दिया हुआ है डॉट डॉट डॉट, इसे ही हम देखेंगे, जिस बॉक्स में खाली मिलेगा वह बॉक्स रंग का होगा। और इसी तरह से अब हम बाकी चार जो card है इसे समझ लेते हैं। यहाँ पे एक card है दहला है और गुलाम है, बेगम है और बादशाह है। तो दहला के लिए यहाँ पे एक्स बना हुआ रहेगा, वह दस होगा। रोमन अंक में एक्स दस के लिए इंडिकेट होता है, तो इसमें एक्स यहाँ पे बना हुआ है कुछ इस तरह से, तो यह दहला है। और इसका पहला खाली है ऊपर से, तो यह है लाल पान। यहाँ देखिए, यहाँ पे एक्स बना हुआ है और यह पहला खाली है तो यह दहला है। और फिर यहाँ पे यह गुलाम है, तो गुलाम कुछ इस तरह से जे बना होगा, ऊपर से आएगा और इस तरह से होगा, यानी उल्टा सात, उल्टा सेवन आपको गुलाम को इंडिकेट करेगा। और इसमें दूसरा वाला नीचे से खाली है तो यह ईंट है। अब चलिए, यह बेगम है, तो बेगम में कुछ इस तरह से बना हुआ रहेगा और यहाँ पे हल्का सा आपको कर्व मिल जाएगा कुछ इस तरह से, तो इसे समझ जाना है कि यह बेगम है। यहाँ पे ऐसे आया और यहाँ पे ऐसे मुड़ गया, तो यह बेगम है। और यहाँ पे यह बादशाह है, बादशाह और ये दहला में आपको बिल्कुल क्लियरली नज़र आएगा कि बादशाह के लिए यह स्ट्रेट लाइन होती है, सीधा लाइन होती है, जहाँ पर एक्स के लिए थोड़ा सा तिरछा होता है। तो बादशाह में और दहला में कोई अंतर आपको नहीं पता चलना चाहिए, यानी कि कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। तो यही इसका पहचानने का ट्रिक है। यहाँ पर आपको एक इसके अंदर समझने के लिए स्ट्रक्चर भी मिल जाएगा और अट्ठा को भी इजीली आप समझ लीजिएगा, क्योंकि आठ जहाँ पे लिखा हुआ है। और देखिए यहाँ पे अट्ठा को और बेगम को देखकर आपको कंफ्यूज नहीं होना है, क्योंकि बेगम में थोड़ा सा आपको कर्व मिलेगा और अट्ठा में बिल्कुल ऐसे ही मिलेगा, और बेगम में हल्का सा यहाँ से तिरछा हो जाता है तो वह बेगम होता है। हल्का सा यहाँ से अगर तिरछा हो जाता तो यह बेगम होता, लेकिन यह है अट्ठा, क्योंकि सीधा इसमें कुछ इस तरह से बॉक्स बना हुआ है।
तो दोस्तों यही था आज के card के ट्रिक का रहस्य। हमें उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। इससे पहले भी हमने तीन card के ऊपर video बनाया था, एक था ग्रैंड मास्टर और एक था 555 जिसमें प्लस और क्रॉस समझने के लिए बना हुआ था, गिनती करके उसमें समझना पड़ता है। और तीसरा था Bicycle Deck का। इन तीनों ट्रिक का यहाँ डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप जाकर देख सकते हैं और उसे भी सीख सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट video में। लेकिन इस बात को आप ध्यान में रखिएगा कि इस ट्रिक को सीखकर कृपया तीन पत्ती में इस्तेमाल मत कीजिएगा। और यह card आपको चाहिए तो यहाँ पे नंबर शो रहा है, इस पर कॉन्टैक्ट करके आप अपने पास मंगवा सकते हैं। तो चलिए लेते हैं विदा, नमस्कार।